हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Rajasthan history official YouTube channel पर। तो फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान के जो प्रमुख जो मुख्य स्तंभ है उनके बारे में। जैसे आपने नाम सुना होगा कीर्ति स्तंभ, विजय स्तंभ, जो जैन स्तंभ, सरगासुली जो है इसरलाट, निहाल टावर, तो इन सब के बारे में जो है इसी एक वीडियो में कंप्लीट चर्चा करने वाले हैं। तो जो आज का हमारा टॉपिक आप सभी को पता चल ही गया होगा कि राजस्थान के जो मुख्य स्तंभ है इनके बारे में चर्चा करेंगे। और ये टॉपिक है ज़्यादा बड़ा नहीं है, लेकिन जो है है महत्वपूर्ण, क्योंकि यहाँ से जो है काफ़ी बार क्वेश्चन बनने के काफ़ी चांसेस भी रहते हैं। तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए अगर आप Rajasthan police, patwari, high court इनमें से कोई भी एग्जाम की सीरियसली तैयारी कर रहे हैं तो। फर्स्ट हम पढ़ेंगे कीर्ति स्तंभ, चित्तौड़गढ़ फोर्ट में है और किसने इसका निर्माण करवाया, महाराणा कुंभा ने। ध्यान रखना <clears throat> ये जो है चौदह सौ सैंतीस से जो है इसका निर्माण स्टार्ट किया था। ये जो स्तंभ है वो राजस्थान में ध्यान रखना चित्तौड़गढ़ किले में स्थित है और कीर्ति स्तंभ को विजय स्तंभ ही कहा जाता है। वहीं बात करें महाराणा कुंभा ने जो है मालवा के सुल्तान महमूद शाह खिलजी को जो है युद्ध में प्रथम बार परास्त कर उसकी जो है याद में जो है इष्ट देव विष्णु को जो है समर्पित करके ये जो है विजय स्तंभ बनवाया था। अच्छा, भगवान विष्णु को समर्पित ये स्तंभ है वो सैंतीस पॉइंट उन्नीस मीटर ऊंचा है और नौ मंजिलों में विभक्त है। वहीं बात करें कीर्ति स्तंभ वास्तुकला की दृष्टि से अपने आप में जो है एक अद्भुत मीनार है। मंजिल पर झरोखे होने के कारण जो है इसके जो है भीतरी भाग में भी प्रकाश रहता है, लेकिन यह आपसे याद नहीं रखा जाएगा और ना ही आपको करना है। बात करें चित्तौड़गढ़ के शासकों के जो है जीवन उपलब्धियों का विस्तृत क्रमवार जो है लेखा जोखा इसमें है और सबसे ऊपर की मंजिल में ये सब लिखे हुए हैं। बात करें जिसमें जो है राणा कुंभा की सभा के जो है विद्वान अत्रि ने ये लिखना शुरू किया था, बाद में उनके पुत्र जो है महेश ने जो है पूरा किया था। तो ये आप दो नाम ध्यान रखेंगे, किसने स्टार्ट किया, अत्रि ने, और पूरा किसने किया, इसके पुत्र महेश। महेश भट्ट की बात नहीं कर रहे हैं हम यहाँ पर। इस मीनार की जो है वास्तुकार या सूत्रधार अगर आपसे पूछ ले तो जेता तथा उसके जो है तीन पुत्र नापा, पुंजा और पोमा के नाम आपको मिलते हैं, वो भी पांचवीं मंजिल में लिखे हुए भी मिल जाएंगे। बात करें अगले स्तंभ की तो जैन कीर्ति स्तंभ, ये भी चित्तौड़गढ़ में ही है और जैन कीर्ति स्तंभ का निर्माण है वो श्रेष्ठ जीजा शाह ने करवाया था तेरह सौ ईस्वी के आसपास, और ये स्तंभ है वो राजस्थान के चित्तौड़गढ़ फोर्ट में ही है। वही बात करें इसकी जो है ऊंचाई है वो साढ़े चौबीस मीटर है। कितनी है, साढ़े चौबीस मीटर। और ये जो कितने मंजिला है, छः मंजिला है। ध्यान रखना प्रथम जो जैन तीर्थंकर थे कौन, आदिनाथ जी, उनको समर्पित है। और ये जो कीर्ति स्तंभ के एक जो है उठे हुए चबूतरे पर निर्मित है। इसमें जो आंतरिक रूप से जो है व्यवस्थित सीढ़ियाँ मिल जाएगी आपको, लेकिन आपको ये ध्यान रखना है कि आदि जो ये जैन कीर्ति स्तंभ है ये कहाँ है, चित्तौड़गढ़ में। किस किसने इसका निर्माण करवाया, जैन जो श्रेष्ठ जीजासा ने करवाया। तो ध्यान रखना स्तंभ की जो है निचली मंजिल में सभी चारों मूलभूत दिशाओं में आदिनाथ जी की खड़ी प्रतिमाएं हैं। तो ये थोड़ा सा आप ध्यान रख लेना, आदिनाथ जी की प्रतिमाएं हैं इसमें। जबकि ऊपर की मंजिलों में जो जैन देवताओं की जो है सैकड़ों के जो है छोटी बड़ी प्रतिमाएं आपको मिल जाएगी। बात करें इसरलाट की तो इसरलाट कहाँ है, जयपुर में। ध्यान रखना इसरलाट को ही सरगासुली कहा जाता है। ये भी अगर आपसे पूछ ले कि इसरलाट या सरगासुली का निर्माण किसने करवाया तो ये महाराजा ईश्वरी सिंह ने करवाया था। ध्यान रखना।
और सत्रह सौ उनचास में, ध्यान रखना सत्रह सौ उनचास के आसपास राजमहलों के युद्धों के बारे में आपने सुना होगा, क्योंकि जय सिंह की जो है मृत्यु के पश्चात इन दोनों भाइयों में, किन में, महाराजा ईश्वरी सिंह और इनके जो है माधो सिंह, इन दोनों भाइयों के मध्य गृह युद्ध छिड़ गया था। तो उसी समय जो ईश्वरी सिंह ने, ध्यान रखना, जयपुर के ग्रहों युद्धों में जो विरोधी जो है दुश्मनों पर जो है अपने विजय प्राप्त करने के कारण ईश्वर लाट का निर्माण करवाया था। तो ये जो है सरगासुली है वो जयपुर की विजय का प्रतीक है। और ये आपको ध्यान रखना है, सात मंजिला अष्टकोणीय मीनार जो है त्रिपोलिया बाजार में दिखाई देती है। इसका प्रवेश द्वार है वो आती इस बाजार में है, लेकिन ये आपको याद नहीं रखना है। अपने समय की जो है इस अद्भुत जो है इमारत का निर्माण राजशिल्पी गणेश जो है खोवान ने किया था। तो ये आप ध्यान रखेंगे किसने किया था, गणेश खोवान ने। इस लाट के एक छोटे से प्रवेश द्वार में प्रविष्ट होने के बाद जो है एक संकरी गोलाकार गैलरी घूमती हुई जो है ऊपर की ओर बढ़ती है और इस पर जो है एक द्वार बना हुआ है जो मीनार की बालकनी में निकलता है। लेकिन ये आपको कुछ याद नहीं रखना है, आपको बस यही ध्यान रखना है इसका निर्माण ईश्वरी सिंह ने करवाया, इसे ईसरलाट या जो है सरगासुली भी कहा जाता है। और मैंने अभी आप, आपको जो है इसके शिल्पी का नाम बताया कि जो है गणेश खोवान। तो ये आप तीन चीज़ें ध्यान रख लोगे तो बेस्ट है। अगर आपको वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो please Rajasthan history official YouTube channel को अभी लाइक करके सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दो, ताकि मैं जब भी नए वीडियो अपलोड करूं राजस्थान पुलिस जीके से रिलेटेड आपको प्रॉपर टाइम पर नोटिफिकेशन मिल जाए। तो प्लीज़ आपको एक लाइक और जो है अपने जितने भी फ्रेंड्स हैं आपके व्हाट्सएप ग्रुप पर, फेसबुक पर, तो उस उन सभी ग्रुपों में एक बार इस वीडियो को डाल दीजिए। प्लीज़ रिक्वेस्ट है आपसे, ताकि हमारे साथ जो है जितने और ज़्यादा स्टूडेंट जुड़ पाए और हमारा जो है परिवार और बड़ा हो जाए। अच्छा, आपको राजस्थान जिला दर्शन पढ़ना है तो आप हमारी प्लेलिस्ट में विजिट कर सकते हैं, वहाँ पर आपको संपूर्ण तैंतीस जिलों का अध्ययन मिल जाएगा। वहीं आपको जो है पीडीएफ नोट्स टेलीग्राम पर मिल जाएंगे, जिसके लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दी गई है। वहीं आपको जो है राजस्थान पुलिस के स्टूडेंट है तो सात हज़ार क्वेश्चनों की ई बुक भी आपको एक वन लाइनर ई बुक मिल जाएगी, जिसके लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है। वहीं बात करें निहाल टावर की, ये कहाँ है तो धौलपुर में। ध्यान रखना अठारह सौ अस्सी में तत्कालीन धौलपुर के नरेश कौन, महाराजा निहाल सिंह ने इस इमारत की नींव रखी थी, जिसे उन्नीस सौ दस में जो है महाराजा राय सिंह ने पूरा किया था। ध्यान रखना कितने दांतों से बना है, सात दांतों से बना है और भारत का सबसे बड़ा घंटाघर है ये। आठ मंजिले कितनी इमारत है इसमें, आठ मंजिले की ये इमारत है और टॉप पर जो है एक छतरी लगी है। इस छतरी में जो घंटा लगा हुआ है और इसकी ऊंचाई करीब कितनी है, सौ फीट है। ध्यान रखना इसकी छठी मंजिल पर चारों दिशाओं में जो है लगी घड़ी है। निहाल टावर ध्यान रखना इंडो मुस्लिम शैली का उत्कृष्ट नमूना है। अगर आपसे पूछ ले कि निहाल टावर किस शैली में बना है तो इंडो मुस्लिम शैली में। आगे बात करें ब्लॉक टावर, ये कहाँ है तो ये अजमेर में। ध्यान रखना ब्लॉक टावर जो अजमेर रेलवे स्टेशन के ठीक सामने है। ब्लॉक टावर है अठारह सौ अट्ठासी महारानी विक्टोरिया की जो है स्वर्ण जयंती पर बनवाया गया था। वहीं बात करें रामगढ़ टावर की तो ये जैसलमेर जिले में है और जैसलमेर जिले के जो है रामगढ़ नामक स्थान पर जो है राजस्थान का सबसे ऊंचा टीवी टावर स्थापित किया गया है। इसकी ऊंचाई कितनी है, तीन सौ मीटर है।
और रामगढ़ टावर है वो रामेश्वरम में, ध्यान रखना 323 मीटर। और फाजिलका में जो है 304 मीटर के बाद जो है देश देश का तीसरा सबसे बड़ा ऊंचा टावर है वो जैसलमेर में ही है रामगढ़। बात करें भीमलाट या जो है बयाना, कहाँ है भीमलाट? बयाना भरतपुर में है। भीमलाट है वो भरतपुर के जो है बयाना दुर्ग में जो है लाल पत्थरों से निर्मित एक ऊंचा टावर है। और भीमलाट का निर्माण है वो जाट शासक किसने करवाया था? महाराजा विष्णुवर्धन ने 528 ईस्वी में हूण शासक मिहिर कुल को जो है हराने की जो है उपलक्ष्य में। वहीं बात करें अधर खंभ, तो ये नागौर में है, ध्यान रखना अधर खंभ है वो नागौर जिले के जो है गोट मांगलोर गांव में और दधिमती के मंदिर में स्थित है। दधिमती माता मंदिर है उत्तरी भारत में सबसे पुराना जो है जीवित मंदिरों में से एक है। ये चौथी शताब्दी में गुप्त युग का माना जाता है। अधर खंभ है वो जमीन से कुछ ऊपर उठा हुआ है, इसलिए जो है इसे अधर खंभ कहा जाता है। अब कुछ अन्य स्तंभ भी आपको मैं थोड़ा सा बता देता हूँ ताकि आप थोड़ा सा ध्यान रख लेना। अच्छा, समुद्रगुप्त का विजय स्तंभ तो ये बयाना भरतपुर में ही है। वहीं लोधी मीनार की बात करें तो ये बयाना दुर्ग भरतपुर में ही है, ध्यान रखना। समुद्रगुप्त का विजय स्तंभ बयाना दुर्ग भरतपुर और लोधी मीनार दोनों बयाना दुर्ग भरतपुर में। वहीं अगर आपसे पूछ ले वेली टावर कहाँ है राजस्थान में, तो वेली टावर कोटा में है। और धर्म स्तूप ये चूरू डिस्ट्रिक्ट में है। और जो है परमार कालीन कीर्ति स्तंभ तो ये जालोर में है, ध्यान रखना। जालोर को स्वर्ण नगरी भी कहा जाता है। और ये आज के हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है स्तंभ थे। I hope कि आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। थोड़ा सा भी पसंद आया तो प्लीज़ कमेंट करके बताइए आपको वीडियो कैसा लगा। आपको जो जैन कीर्ति स्तंभ, विजय स्तंभ, निहाल टावर और जो है टीवी टावर और जो धर्म स्तूप, वैली टावर, लोधी मीनार, इनमें से एक क्वेश्चन डेफिनेटली हर बार पूछा जाता है। तो आप प्लीज़ इस वीडियो के बारे में अपनी राय ज़रूर रखिएगा। बाकी telegram की लिंक तो आपको डिस्क्रिप्शन में दे ही दी गई है। बाकी आप लाइक शेयर सब्सक्राइब तो आप कर ही दोगे। और बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो इजाज़त लेना चाहूँगा आपके जो है सुखी भविष्य और सफल भविष्य के साथ। तो thank you, जय हिंद, जय भारत।